मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज है तेईस जून, 23 जून 2021 से जितने भी करंट अफेयर के इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बने हैं उसके साथ स्टैटिक जीके और हर क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट आपको दिए जाएंगे। सिर्फ आप लास्ट तक बने रहिए। ये सारे एग्जाम्स जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं, UPTET, CTET, सुपर टेट, UPSI, चाहे जहां भी आप कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम देते हैं, अगर वहां पे करंट अफेयर और जीके से रिलेटेड कोई भी चीज़ पूछी जाती है तो आपके लिए यह सेशन बेहद ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो आप लास्ट तक जरूर बने रहें दोस्तों। आपको सेशन अगर अच्छा लगता है तब जाके आप अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और सब्सक्राइब करके डेली छः बजे ये सेशन आप देख सकते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में रिन्यू पावर के सीएमडी सुमंत सिन्हा को किस कंपनी ने एसडीजी पायनियर्स के रूप में मान्यता दी है दोस्तों, यह बताने हैं आपको। जो सीएमडी सुमंत सिन्हा जी हैं इनको रिन्यू पावर के यह दोस्तों सीएमडी हैं, यह चीज़ याद रखेंगे पहली बात यहाँ से। और किस कंपनी ने इनको एसडीजी पायनियर्स के रूप में मान्यता दिया है आपको यह बताना है। किसने दोस्तों, तो बता देंगे यूएनजीसी ने। किसने दोस्तों, यूएनजीसी यानी कि यूनाइटेड नेशन ग्लोबल कॉम्पैक्ट, इन्होंने इसको मान्यता मान्यता दे दिया है इनको, याद रखेंगे दोस्तों। दोस्तों यहाँ पे एसडीजी आया है तो एक एग्जाम में एसडीजी का फुल फॉर्म पूछ लिया गया था, तो आप याद रखेंगे एसडीजी का फुल फॉर्म होता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल होता है, यानी कि सतत विकास लक्ष्य। तो जो भारत की अग्रणी अक्षय ऊर्जा, अक्षय ऊर्जा मतलब समझ रहे हैं जो क्षय नहीं होती है, जैसे सन एनर्जी हो गया, विंड एनर्जी हो गया, है ना, विंड एनर्जी हो गया, जैसे टाइड एनर्जी हो गया, ये सारे एनर्जी क्षय नहीं होते हैं। इन सारे कंपनियों को रिन्यू पावर के नेता के रूप में किसे चुन लिया गया है दोस्तों, तो याद रखेंगे सीएमडी सुमंत सिन्हा जी को चुन लिया गया है, ये चीज़ याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में फैज़ उल वहीद का निधन हो गया, यह कौन थे? फैज़ उल वहीद दोस्तों यह कौन थे आपको यह बताना है दोस्तों। बता देंगे यह एक इस्लामिक विद्वान थे। कौन थे दोस्तों? यह एक इस्लामिक विद्वान थे दोस्तों। यह जम्मू के प्रसिद्ध इस्लामिक विद्वान थे, जम्मू कश्मीर के। इनका निधन भी जो हुआ है दोस्तों जम्मू में ही हुआ है, यह भी आप बात याद रखेंगे। इन्होंने पहली बार कुरान का गोजरी, गोजरी दोस्तों एक भाषा है, गोजरी, गोजरी जैसे संथाली है ना, उसी तरह गोजरी भी है। गोजरी भाषा में अनुवाद किया था किसका? सबसे पहली बार कुरान का, याद रखेंगे दोस्तों, जो कि हमारे मुस्लिम भाइयों का एक पवित्र ग्रंथ है, है ना। तो उसका इन्होंने सबसे पहले किस आ, किस में अनुवाद किया था दोस्तों? कुरान का इन्होंने सबसे पहले कह लीजिए हिंदी भाषा में अनुवाद किया था, ये चीज़ याद रखेंगे दोस्तों। अगर बात करें दोस्तों इनकी कुछ बुक हैं जो कि फेमस बहुत ज़्यादा हैं, वो पूछ लिया जाएगा आपके आने वाले किसी भी एग्जाम में, तो याद रखेंगे। सिराज उम मुनीरा, और है एक अहकाम ए मयत, और एक तीसरा है कुरान ओ हदीस। तीनों बुक आप याद रखेंगे। वैसे तो बहुत सारे बुक इनके हैं दोस्तों। यहाँ पे गोजरी, गोजरी भाषा की बात हुआ है ना, गोजरी भाषा, जो गोजरी भाषा है दोस्तों याद रखेंगे, जो गोजरी भाषा है, गोजरी भाषा को हम बहुत सारे नाम से जानते हैं, गुजारी, गुजरी और एक होता है गोजारी, है ना। ये तो गोजरी है, गोजारी, गुजरी और गुजारी, ये तीनों नाम से आप चार नाम से इसको लेके जानते हैं इसको दोस्तों। जो दोस्तों गोजरी भाषा है यह गुर्जर जनजातियों द्वारा बोला जाता है, जो कि अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत में फैले हुए हैं। अगर बोला जाए भारत में जो यह भाषा बोली जाती है कितने राज्यों में लगभग बोली जाती है, तो इसका क्षेत्र विस्तार है दोस्तों, लिखिएगा जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तराखंड, राजस्थान, गुजरात और कुछ महाराष्ट्र में भी हैं। इसके बाद पंजाब और दिल्ली दोस्तों। दोस्तों जो गुजरात का डिवाइड हुआ था यह भाषाई आधार पर हुआ था। कब हुआ था? 1960 में हुआ था। 1960 में दोस्तों हुआ था। किसका डिवाइड? गुजरात का महाराष्ट्र से। ये बात भी याद रखेंगे। मराठी, मराठी भाषा को लेकर हुआ दोस्तों 1960 में, 1 मई 1960 में। 1 मई को गुजरात दिवस और महाराष्ट्र दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, जिस दिन हम लोग मजदूर दिवस मनाते हैं। ये बात याद रखेंगे दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में पीएम मोदी ने कितने कोविड योद्धाओं को प्रशिक्षित करने के लिए क्रैश कोर्स की शुरुआत की है दोस्तों? कितने कितने कोविड योद्धाओं को मोदी जी का मतलब केंद्रीय जो केंद्र है हमारा प्रशिक्षित करेगा दोस्तों? तो बता देंगे लगभग एक लाख, मतलब एक लाख प्लस ही होंगे, लमसम एक लाख यहाँ पे बातें कही गई हैं दोस्तों। अब इसके बारे में आपको बताते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक लाख से अधिक कोविड योद्धाओं को प्रशिक्षित करने के लिए एक क्रैश कोर्स शुरू किया है। इस क्रैश कोर्स के बारे में आपको हम बताते हैं दोस्तों, क्या है इसमें, क्या चीज़ें सीखी जाएंगे। पहले और कुछ बात कर लेते हैं, क्योंकि उन्होंने देश को भविष्य में जो कोरोना वायरस है दोस्तों आप देख रहे हैं, कुछ दिन बाद फिर से उभरने की कहा जा रहा है, आने वाले समय में तीसरी जो लहर है उसकी आ सकती है, तो ऐसी स्थिति सामना करने के लिए यह चीज़ें, यह कदम उठाई जा रही हैं। यह कार्यक्रम जो है दोस्तों, यह कार्यक्रम 26 राज्यों में फैले 111 प्रशिक्षण केंद्रों में चलाया जाएगा। इन सभी प्रयासों के बीच कुशल जनशक्ति महत्वपूर्ण है। इसके लिए और कोरोना वायरस योद्धाओं की वर्तमान सेना का समर्थन करने के लिए एक लाख युवाओं को प्रशिक्षित किया जा रहा है दोस्तों, जो कि दो से तीन महीने में यह कार्यक्रम समाप्त हो जाएंगे। दोस्तों यहाँ पे बात करें आखिर किस फील्ड में दिया जाएगा या प्रशिक्षित, मतलब किस फील्ड में इनको कुछ चीज़ें सिखाई जाएंगी जो, तो बताएंगे दोस्तों होम केयर सपोर्ट के लिए कैसे किया जाएगा, बेसिक केयर सपोर्ट कैसे किया जाता है, एडवांस केयर सपोर्ट क्या होता है, इमरजेंसी केयर सपोर्ट क्या होता है, मतलब कि सपोर्ट के कई सारे परिभाषाएं इनको सिखाई जाएंगी। जैसे सैंपल कलेक्शन एक सपोर्ट होता है, मेडिकल इक्विपमेंट सपोर्ट होता है। कोविड योद्धाओं को इस सारी भाषाओं में, मतलब इन सारी चीज़ों में उनको प्रशिक्षित किया जाएगा, है ना दोस्तों। ये बात आप याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
हाल ही में मिल्खा सिंह का निधन हो गया, यह कौन थे दोस्तों? एक महान धावक थे, भारतीय महान धावक यानी महान शख्सियत थे दोस्तों। इनसे बहुत ज़्यादा लोग, बहुत ज़्यादा युवा पीढ़ी हमारी कह लीजिए प्रेरित होती है दोस्तों। आए दिन इनका किस कोई ना किसी किसी न किसी फॉर्म में इनका वीडियो वायरल होता रहता है और इनका जो रनिंग स्टेटस देखकर बहुत सारे बहुत युवा पीढ़ी हमारी क्या होती है दोस्तों, मोटिवेट होती है और अपने काम को कार्यरत रखती है। अब बात करें इनके लिए दोस्तों तो इनका भी हाल ही में इक्यानवे वर्ष की आयु में कोरोना वायरस रोगी से या फिर कोविड नाइन्टीन से इनका निधन हो गया दोस्तों। याद रखेंगे यह पूर्व सैनिक भी थे दोस्तों, यह है ना, याद रखेंगे। मिल्खा सिंह ने दुनिया भर में ट्रैक और फील्ड स्पर्धाओं में देश के लिए बहुत ज़्यादा पुरस्कार जीते हैं। जैसे अगर एशियाई खेलों की बात करें तो दोस्तों चार स्वर्ण पदक इन्होंने जीता है। सबसे पहला इन्होंने जीता था 1958 में टोक्यो एशियाड में दोस्तों, 200 मीटर में जीता था, 200 मीटर रेस में इन्होंने जीता था और 400 मीटर रेस में दोनों में इन्होंने जीता था, 200 मीटर और 400 में उन्नीस सौ अट्ठावन में टोक्यो एशियाड में दोस्तों, है ना, एशियाई गेम में। अगर बात करें इसके बाद तो उन्नीस सौ बासठ में जकार्ता एशियाड में फिर उन्होंने जीता 400 मीटर में और 1600 मीटर में रिले दौड़ में स्वर्ण पदक जीता दोस्तों इन्होंने। फिर इसके बाद 1960 में फिर इन्होंने रोम ओलंपिक में 400 मीटर फाइनल में करीब चौथा स्थान पर रहने के कारण यह दोस्तों ओलंपिक पदक से चूक गए थे कह लीजिए, लेकिन इन्होंने आखिर ओलंपिक में चौथा स्थान तो लाया, ये बात याद रखेंगे, है ना। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में संघर्ष में यौन हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया दोस्तों? आपको यह बताना है कब मनाया गया यौन उत्पीड़न हिंसा दिवस, मतलब इसको रोकने के लिए, संघर्ष में यौन हिंसा को रोकने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया दोस्तों? बता देंगे यह 19 जून को मनाया गया, 19 जून को मनाया गया दोस्तों। ये बात याद रखेंगे, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है दोस्तों। जून महीने में जितने भी डेट हम आपको बताए हैं सारे आप कमेंट बॉक्स में लिख डालिए एक बार वीडियो पॉज करके। दोस्तों अगर हम बात करें संघर्ष में यौन हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस यानी कि international day for the elimination of sexual violence in conflict, यह हर साल 19 जून को ही मनाया जाता है, विश्व स्तर पर मनाया जाता है। इस दिन का उद्देश्य सिर्फ यह होता है जो संघर्ष से संबंधित जो जिनके ऊपर उत्पीड़न का कार्य हुआ है, जो बच्चे हों या फिर जो हमारे कल जो उत्पीड़ित व्यक्ति हैं, उत्पीड़ित महिला हो चाहे व्यक्ति हो, पर्सन हो, कोई भी आदमी भी हो सकता है दोस्तों, छोटे बच्चे हैं, उनको प्रोत्साहित करना, उनको साहसपूर्वक जीवन जीने की क्षमता को बताना दोस्तों कि आप ही नहीं दोस्तों, आपके लिए हम लोग हैं, मतलब इस तरह के उनको उनको प्रोत्साहन करते रहना और उनके श्रद्धांजलि के लिए हमेशा यह दिवस दोस्तों 19 जून को ही मनाया जाता है हर साल, ये बात याद रखेंगे। संघर्ष में यौन हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के बारे में और कुछ जान लेते हैं। 19 जून 2015 को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 19 जून को लगातार संघर्ष में यौन हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस की घोषणा करी थी। अब यहाँ पे बात हुआ है संयुक्त राष्ट्र की। संयुक्त राष्ट्र के बारे में हम आपको पूरा बताते हैं, जितनी हमको पता है सारी चीज़ें हम आपको सब पूरा बता देते हैं। संयुक्त राष्ट्र की दोस्तों जो स्थापना हुआ था बता देंगे 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। कितने सदस्य देशों के साथ हुआ था तो बता देंगे इक्यावन सदस्य देशों के साथ हुआ था। दोस्तों उसमें भारत भी सम्मिलित था। अगर बात करें इसमें प्रेजेंट टाइम में कितने देश हैं इसमें, तो बताएंगे एक सौ तिरानवे देश हैं, जिसमें लास्ट देश जो जुड़ा था दक्षिणी सूडान है दोस्तों। तो संयुक्त राष्ट्र का जो मुख्यालय है न्यूयॉर्क में है, ये चीज़ याद रखेंगे दोस्तों, है ना। अगर बात करें इसमें ऑफिशियल लैंग्वेज कितना है, तो छः ऑफिशियल लैंग्वेज है। कौन कौन से? चीनी, रशियन, अरबिन, स्पेनिश, अंग्रेजी और फ्रेंच। जो अंग्रेजी और फ्रेंच है दोस्तों यहाँ की कार्यकारी भाषा है, मतलब इसमें ऑफिशियल वर्क होते हैं। अगर बात करें इसके कितने अंग हैं दोस्तों, तो बता देंगे इसके छह अंग हैं, संयुक्त राष्ट्र के छह अंग हैं। कौन कौन से? महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं प्रन्यास परिषद, याद रखेंगे दोस्तों आर्थिक और सामाजिक परिषद, प्रन्यास परिषद अलग है। इसके बाद अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, इसके बाद सचिवालय। अगर बात करें सुरक्षा परिषद में दोस्तों, जो इसका अंग है संयुक्त राष्ट्र का छठा अंग है या फिर इसमें से कोई अंग है, उसमें जो सुरक्षा परिषद है उसमें कितने सदस्य देश हैं, तो बताएंगे पंद्रह सदस्य देश हैं, जिसमें पाँच अस्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी हैं। जो दस अस्थायी हैं वो हर दो वर्ष पे चुने जाते हैं, और जो पाँच अस्थायी हैं उनके नाम याद रखेंगे अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन। दोस्तों दोस्तों सबसे पहले संयुक्त राष्ट्र के महासचिव का नाम बताएंगे त्रिगवेली, याद रखेंगे नॉर्वे के थे। इस समय कौन है? अंतोनियो गुतेरेस, जो कि पुर्तगाल के हैं दोस्तों। ये बात आप यहाँ से याद रख सकते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार ने शुरू किया युवा शक्ति को कोरोना मुक्ति अभियान? मतलब युवा शक्ति को कोरोना मुक्त अभियान यह किस राज्य सरकार द्वारा शुरू किया गया है दोस्तों? तो आप बता देंगे यह मध्य प्रदेश सरकार द्वारा शुरू किया गया है। किसके द्वारा दोस्तों? मध्य प्रदेश सरकार द्वारा यह शुरू किया गया है। महाविद्यालय और जो बड़े बड़े विद्यालय है दोस्तों, उनमें यह चीज़ें बोला गया है कि जो 16 लाख से अधिक विद्यार्थियों को कोविड नाइन्टीन के अनुकूल व्यवहार एवं टीकाकरण का प्रशिक्षित किया जाएगा। अब यहाँ पे मध्य प्रदेश की बात हुआ है ना, तो मध्य प्रदेश के बारे में बहुत सारी चीज़ें हम जानते हैं, फिर से जान लेते हैं। मध्य प्रदेश का कैपिटल भोपाल है, सीएम शिवराज सिंह चौहान जी हैं दोस्तों, याद रखेंगे। दोस्तों अगर बात करें यहाँ पर गवर, गवर्नर कौन है, तो बता देंगे आनंदीबेन पटेल जी हैं। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर कुशल श्रमिक के लिए रोजगार सेतु योजना भी शुरू हुआ था। जीवन शक्ति योजना भी यहीं पे शुरू हुआ था दोस्तों, जिसमें मास्क बन, महिलाएं बनाएंगी और ग्यारह रुपये में उसको सेल किया जाएगा। एक जिला एक शिल्प अभियान भी यहीं पे शुरू हुआ था। संकल्प योजना उमरिया जिले में दोस्तों यहाँ के शुरू हुआ था, जिसमें कि बुजुर्ग को सहायता प्रदान करने के लिए यह योजना शुरू किया गया था। दीदी वाहन सेवा दोस्तों झाबुआ डिस्ट्रिक्ट में शुरू किया गया था मध्य प्रदेश के, जिसमें प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए एक अलग से एम्बुलेंस का सेवा प्रदान किया जाएगा दोस्तों, याद रखेंगे। यहाँ पर दोस्तों कान्हा पार्क है, माधव नेशनल पार्क है, बांधवगढ़ है, संजय है, पन्ना है, सतपुड़ा है। दोस्तों यहाँ पे नाइन नेशनल पार्क हैं। यह हमारे भारत का ऐसा राज्य है दोस्तों, यह और एक आपका अंडमान निकोबार, दोनों में दोस्तों नौ नौ कह लीजिए नाइन और नाइन राष्ट्रीय उद्यान है, ये चीज़ याद रखेंगे। मध्य प्रदेश सरकार ने विदिशा शहर में सुषमा स्वराज की प्रतिमा स्थापित करने के लिए भी निर्णय किया था दोस्तों। होशंगाबाद का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखा गया था दोस्तों। निष्ठा विद्युत योजना भी यहीं पे लॉन्च किया गया था दोस्तों। किल कोरोना अभियान भी यहीं पे शुरू किया किया गया था। इंतजार आपका अभियान भी यहीं पे शुरू किया गया था। रोको टोको अभियान यहीं पे शुरू किया गया था। तीन राज्य सरकार ने तीन राष्ट्रीय उद्यानों में रात्रि सफारी भी शुरू किया गया था दोस्तों। तीन राज्य सरकार ने कौन कौन से, तो पहला उसमें से मध्य प्रदेश भी था, इसके बारे में आप याद रखेंगे। मध्य भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर यंत्र, सौर संयंत्र कह लीजिए, कहाँ पे बना है दोस्तों, बन रहा है कह लीजिए, कहाँ पर, मध्य प्रदेश में। मिशन ग्रामोदय का शुभारंभ भी मध्य प्रदेश में किया गया था। यहाँ पे लोकसभा की सीट उनतीस है, राज्यसभा की सीट ग्यारह, विधानसभा की सीट दो सौ तीस है दोस्तों, याद रखेंगे। मध्य प्रदेश को भारत का दिल, सोया प्रदेश, सबसे ज़्यादा बाघ पाँच सौ छब्बीस इसमें है जनगणना के हिसाब से दो हज़ार उन्नीस के, याद रखेंगे। सबसे ज़्यादा यहाँ पे बाघ भी हैं, बाघ भी हैं, याद रखेंगे दोस्तों। सबसे ज़्यादा नदियाँ भी यहीं पर स्थित है, सबसे ज़्यादा पहाड़ भी स्थित है यहीं पर। उन्नीस सौ छप्पन में, यानी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी दोस्तों, याद रखेंगे, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा स्थापित किया जाएगा वैदिक शिक्षा और संस्कार बोर्ड दोस्तों? तो बता देंगे यह दोस्तों किसके द्वारा किया जाएगा, राजस्थान सरकार द्वारा, राजस्थान सरकार द्वारा किया जाएगा। तो अब राजस्थान के बारे में जान लेते हैं। राजस्थान का capital Jaipur, CM Ashok Gehlot, governor Kalraj Mishra. यहीं पर दोस्तों स्वास्थ्य मित्र नियुक्त किया गया था, याद रखेंगे स्वास्थ्य मित्र दोस्तों। यहीं पर राजकॉप का सिटीजन ऐप लॉन्च हुआ था दोस्तों। समित ई लर्निंग प्लेटफॉर्म भी यहीं पे लॉन्च हुआ था। आयु एवं सेहत साथी ऐप भी यहीं पे लॉन्च हुआ था दोस्तों। रसिका और रणथंभौर और यहीं पर नेशनल पार्क है, रसिका और रणथंभौर नेशनल पार्क कहाँ पे है दोस्तों, राजस्थान में। केवलादेव या फिर केवलाधन खाना पक्षी विहार भी यहीं पे स्थित है दोस्तों, राजस्थान में। दोस्तों यहीं पर मिल्क प्रोजेक्ट की भी प्योरिटी के लिए एक तरीके से जांच के लिए एक प्रोजेक्ट लॉन्च हुआ था। कामधेनु डेयरी योजना भी यहीं पे शुरू किया गया था। लोकसभा की सीट यहाँ पे पच्चीस है, राज्यसभा की सीट दस है, विधानसभा की सीट दो सौ दो सौ है दोस्तों, याद रखेंगे। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान की भी स्थापना हुआ था दोस्तों। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में स्पोर्ट ब्रांड प्यूमा इंडिया ने किसके साथ साझेदारी का विस्तार किया है दोस्तों? दोस्तों ये हमारे क्रिकेटर हैं, पूर्व क्रिकेटर कह लीजिए, क्योंकि इन्होंने संन्यास ले लिया है, युवराज सिंह जी। दोस्तों याद रखेंगे, एक तरह के कह लीजिए जो आपका प्यूमा है दोस्तों, प्यूमा ब्रांड है, आपको पता है शूज का ब्रांड है और बहुत सारे ब्रांड्स मतलब बहुत सारे डिज़ाइन फैसिलिटी ये सब बनाती हैं। तो इसका बहुत बड़े बड़े कंपनियों के साथ साझेदारी है दोस्तों, जैसे कि मर्सिडीज हो गया, बी एम डब्ल्यू हो गया, है ना, फरारी हो गया, इन सब के साथ भी यह अपना साझेदारी बना के रखे हुआ है। तो यह दोस्तों अभी कह लीजिए हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर के रूप में युवराज सिंह के साथ साझेदारी किया है, याद रखेंगे दोस्तों, है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस पर्यावरण संगठन ने जीता संयुक्त राष्ट्र का प्रतिष्ठित पुरस्कार दोस्तों, किसने जीता है तो बता देंगे फैमिलियल फॉरेस्ट्री, फैमिलियल फॉरेस्ट्री ने दोस्तों हाल ही में संयुक्त राष्ट्र प्रतिष्ठित पुरस्कार जीता है पर्यावरण संगठन का, यह बात याद रखेंगे। अब संयुक्त राष्ट्र के बारे में हमने आपको बताया है दोस्तों। दोस्तों जितनी बारें जितनी चीज़ें आपको बताई जाती हैं, चाहे जिसके बारे में, अगर आप उसको नोट करते हैं तो बेहतरीन तरीके से आगे आपका बहुत बेहतरीन नोट्स तैयार हो सकता है। दोस्तों अगर आज के कल के क्वेश्चन की तरफ, कल के क्वेश्चन की बात करें तो जो आपसे पूछा गया था, हाल ही में किस कंपनी को मिला है बीमा ब्रेकिंग लाइसेंस, तो पॉलिसी बाजार आपने बता दिया था दोस्तों। आप इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखिए दोस्तों, जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखने की कोशिश करिए और उसे डिफाइन करने की कोशिश करिए, जिससे कि ये चीज़ें आपको हमेशा के लिए याद हो जाएँ। हाल ही में सेंट्रल बैंक सरप्लस ट्रांसफ़र के शेयर में भारत का कौन सा रैंक है दोस्तों, आपको यह बताना है। आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, आप सारे लोग बताएंगे। अगर आपको वीडियो सेशन अच्छा लगता है, आप इससे कुछ सीखते हैं दोस्तों, यह वीडियो सेशन शेयर करना चाहिए आपको, सारे बच्चों को शेयर करिए जिससे कि और स्टूडेंट्स जुड़ सकें, आपकी फैमिली जल्द ही बड़ी हो सके। धन्यवाद दोस्तों।